Hello guys and welcome to Vision Freak आज हम बाग करेंगे कि हम कैसे professional photographers की तरह photo click कर सकते हैं but before that don't forget to like and subscribe the channel and if you like the video don't forget to comment down below tip number one click through something आप अपने main object और आपके lens की बीच में कोई ऐसी object डालिए जिसे आप blur कर सकें ये आपकी photography में professional photographs का एक look डाल देती है तो आईए देखते हैं हम ये कैसे कर सकते हैं जो मैं यहाप पर object ले रहा हूँ मैं use कर रहा हूँ cup का handle यहाप आप देख सकते हैं मैं इस handle की through अपने object को click करूँगा और आप कुछ भी ले सकते हैं अगर आपके पास plastic है plastic polythine वगएरा कुछ भी है आप उसे through photos करें ताकि जो आपका object जो आप ले रहे हैं वह blur हो जाए और जो आपका main object है वह fully focused रहे तो आईए देखते हैं के example तो यहां पर आप देख सकते हैं यह आपकी photograph को professional type का look दे रहा है आप इसकी जगह कप की जगह आप plastic bag भी यूज़ कर सकते हैं यहां पर मेरे पास carry bag है तो मैं आपको इससे भी photo click करके दिखाता हूं तो जो carry bag का जहां से हम पकड़ते हैं मैं उसके through photo लूँगा तो यहां पर आप देख सकते हैं यह आपकी photograph में अलग ही dimension दे देता है आपकी photography को बहुत ज़्यादा professional look दे देता है step number two आप अपने photographs को different angles से click करें अगर आप अच्छे professional photographer हैं तो आपको पता होगा कि angles कितने important होते हैं फोटोग्राफी में बट अगर आप beginner हैं तो आप अपने object को एक जगा stationary रखे different angles से click करके देखें यह आपको experience भी देगा photography में आप कैसे अच्छे photographs बन सकते हैं और यह आपके skills को भी develop करेगा तो आईए देखते हैं एक और example तो यहां पर आप object आपको पता ही है यहां पर guitar है तो मैं इसको different angles से photograph लिक कर सकता हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं मैंने photo को different angles से लिया है side view तो यहां पर एक top view भी खीश लेते हैं इसको तो यहां पर आप देख सकते हैं अगर आप अपने angles को change करेंगे तो photographical look भी उसी उसी हिसाब से change होगा तो angles photography में बहुत ज़्यादा important हैं आप अगर beginner हैं तो इस पर focus करें आप अपने frame जिसमें आप photo click कर रहे हैं उसे थोड़ा creative बनाएं आप अपने thinking को बढ़ा हैं यहां पर जो मैं object ले रहा हूं आपको पता है guitar है इसे मैं normal click करने की जगा मैं यहां पर कुछ और elements एड़ कर देता हूं ताकि यह photo और जाद अच्छी लगे तो यहां पर elements जो मैं यहां लिए रहा हूं आपके पता है cup watch and tab तो यहां पर जो गिटार है तो यहां पर आप देख सकते हैं तो आपका composition आपकी photo को और ज्यादा better कर देता है आप अपने frame को अच्छे से set करें ताकि आपकी photographs अच्छे से click हो पर जाद ऑके ताक online picture और I